क्या आप तयार हैं अपनी चंगाई छुटकारे और चमतकार को लेने के लिए? जैसे कि परमेश्वर का वचन कहता है, मरकुस 9 का 23 में लिखा है, येशु ने कहा विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ सभव है, हमारा विश्वास है 30 और 31 को होने जा रही, हीलिंग मेरिकल्स लाइफ सर्विस में परमेश्वर अपनी अविश्विक्त दासी के द्वारा अध्भुत काम आपके जीवनों में करेगा, अंधे देखेंगे, बहरे सुनेगे, दुष्टा आत्माओं से लोग आजाद होंगे, भाई पता रहे है पासरी, ताई आग से दुंदला दिखाई देता था, पर जैसी अज आज आपने बुलाया, आगे प्रियर करी प्रभु की सामरते चुआ, ताई आग से चेक किया, पूरा साफ दिखाई देता था, अभी ये, ये, दो, तारी, तोनों आखों से बहुती द सुन्दला दिखाई दिखाई देता था, एक से तो बिलकुली नहीं दिखता था, पर आज जैसे अपने प्रात्ना करी, तोनों आको से पूरा साफ दिखना शुरू हो गया है, कोआज सी ऑन दुखता रहत, इसको पंद को दूसरी को, इसंसे दिखता था दो ला, इसको आग हाललुया पिछले 17 सालों से बैन को पांच नंबर का दूर का चश्मा लगा हो थे यह बिल्कुल देख नहीं पाते थे तुंदला दिखाई देता था और बता रहे हैं बहुत सी आईडॉप साली कोई आराम नहीं हो रहा है है वाज साल से 17 सालों से जी 17 सानलों मैं इंच इंग रहेँधी और दूर का दिखाई नहीं देता थे दा बिना चश्मे के अभी क्या हुआ है बिना चस्वे के भी देख पा रहे है कर अ про इदर मेरे साथ और व बहल लेटी है ना दिख रहे नीच अंसराटी मैना मुर्दा लाजर की तरह परमेश्वर आपकी मरी हुई हालाद को फिर से जीवित करेगा देखिए, दुरी कोई माइने नहीं रखती, जब परमेश्वर काम करना चाहे तो उसे कौन रोख सकता है तो तयार रहे 30 और 31 की Healing Miracles Life Service में कनेक्ट होने के लिए क्योंकि शैतान आपको रोखना चाहेगा कि आप इस अभिशेक के साथ कनेक्ट ना होने पाए वो नहीं चाहेगा कि आप आपकी आशीश को पाएं, आप अपनी चंगाई को पाएं, वो आपको रोखने का बरकस प्रयास करेगा परन्तु मेरे भाई और बहने उस 12 साल की रोगन की तरहा हर भीड को पार करके जैसे उसने अपनी चंगाई को लिया आप भी इस प्रार्थना सभा का हिस्सा बन कर अपनी गवाही को ले सकते हैं